हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel UGcadda2.0 में स्वागत है। इसके पिछले क्लास में हम लोग हिंदी का दो चैप्टर किए थे कवर, तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो में जाकर। और आज हम लोग भौतिकी करेंगे। इसका पहला टॉपिक है विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत आवेश। कौन सा टॉपिक है? विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत आवेश। तो हम लोग पहला नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और बताते हैं कि विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत आवेश ये दो पार्ट में होगा, चूँकि इसका क्वेश्चन की संख्या बहुत ज़्यादा है, नाइन्टी यानी नब्बे गो है, तो इसको दो पार्ट में हम लोग बनाए हैं। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा और बच्चों के पास ज़रूर शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास। तो चलिए पहले नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। इसे थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। वायु में स्थित स्थिर इकाई धन आवेश से निकलने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान होता है। आप लोगों ने सब्जेक्टिव में सब पढ़ा होगा, तो यहाँ पर कुछ डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ याद करने की जरूरत है। वायु में स्थित स्थिर इकाई धन आवेश से निकलने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान होता है, क्या होता है? ऑप्शन नंबर यहाँ पर चार है, epsilon naught, epsilon naught minus one होता है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट माइनस वन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। आवेश का परिमाणीकरण दर्शाता है कि, यहाँ पर है क्वेश्चन कि आवेश का परिमाणीकरण दर्शाता है कि, यहाँ पर चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है कि आवेश जो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का एक अंश है संभव नहीं है। दूसरा है कि एक आवेश को नष्ट नहीं किया जा सकता। तीसरा है कि कणों पर आवेश होता है। और लास्ट है कि एक कण पर न्यूनतम अनुमेय आवेश होता है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कि आवेश का परिमाणीकरण दर्शाता है कि, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हो जाएगा कि आवेश जो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का एक अंश है संभव नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। फिजिक्स है, थोड़ा सा टफ है तो इसे आप लोग देखना तो पड़ेगा ही। नेक्स्ट नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र रेखाओं से जानकारी प्राप्त होती है, क्षेत्र की शक्ति की या दिशा की या आवेश की प्रकृति की या इनमें से सभी। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। विद्युत क्षेत्र रेखाओं से जानकारी प्राप्त होती है, क्षेत्र की शक्ति के भी होती है, दिशा के भी होती है, आवेश की प्रकृति के भी होती है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को आगे हम लोग बढ़ते हैं। प्रति इकाई आवेश पर लगने वाले बल को कहते हैं, है ना, प्रति इकाई क्षेत्र पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? चौथा नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए। चार ऑप्शन है, विद्युत प्रवाह, विद्युत विभव, विद्युत क्षेत्र या विद्युत स्पेस। तो इसका सही आंसर आपको हो जाएगा विद्युत क्षेत्र। प्रति इकाई आवेश पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? विद्युत क्षेत्र कहते हैं। नेक्स्ट नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है कि दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल को नियंत्रण करने वाले नियम कहा जाता है।
फिर से क्वेश्चन सुनिएगा, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल को नियंत्रित करने वाले नियम को कहा जाता है। क्या एम्पियर का नियम, ओम का नियम, फैराडे का नियम, कूलम का नियम? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कूलम का नियम, ऑप्शन नंबर डी। दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल को नियंत्रित करने वाले नियम को क्या कहा जाता है? कूलम का नियम कहा जाता है। तो आप लोग ओम का नियम, एम्पियर का नियम, फैराडे का नियम आप लोग सब्जेक्टिव में पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े तो मैं इसका एक वीडियो बनाकर सब्जेक्टिव का डाल दूंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, आप लोग वहां से देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम लोग। दो आवेशों के बीच विद्युतीय बल एवं गुरुत्वीय बलों के अनुपात निम्न में से किस रूप क्रम में होता है? दो आवेशों के बीच विद्युतीय बल एवं गुरुत्वीय बलों के अनुपात निम्न में से किस रूप के क्रम में होता है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा दस के पावर उनचालीस, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दस के पावर उनचालीस। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है कि बिंदु आवेश के कारण आर दूरी पर विद्युत विभव का मान क्या है? क्या यह ऑप्शन नंबर ए आर के अनुक्रमानुपाती होता है, या आर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, या आर स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होता है, या आर स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा आर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ऑप्शन नंबर बी। बिंदु आवेश के कारण आर दूरी पर विद्युत विभव का मान आर के व्युत्क्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ जाइए हम लोग। हवा में एप्सिलॉन आर का मान क्या होता है? शून्य, अनंत, वन या नाइन गुने दस के पावर नाइन। तो आप लोग जरूर सब्जेक्टिव में इसे पढ़े होंगे, तो इसका आंसर आप लोग सही जरूर बताइएगा। वन हो जाएगा option number C. Next number question यहाँ पर है कि विद्युत क्षेत्र में एक आवेशित कण पर लगने वाले बल का मान क्या होता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो इसका आंसर आपका सही हो जाएगा, नाइन नंबर का आंसर हो जाएगा option number A Q E. विद्युत क्षेत्र में एक आवेश कण पर लगने वाले बल का मान क्या होता है? क्यू ई। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रा क्या है? तो वीवीआई क्वेश्चन है, पूछता ही पूछता है, दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा गया तो इन साल तो जरूर पूछेगा, संभावना हो सकता है। तो इसका आंसर आप लोग बता दीजिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वोल्ट मीटर। विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रा क्या है? वोल्ट मीटर है। यहाँ पर नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि संबंध Q बराबर एन ई में निम्नलिखित में से कौन एन का मान संभव नहीं है? संबंध Q बराबर एन ई में निम्नलिखित में से कौन एन का मान संभव नहीं, तो इसका आंसर आप लोग याद कर लीजिए, ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। ऑप्शन नंबर सी 4.2, सीधा एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा उसे टिक आउट करके चलाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
बारह नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। चलिए, आवेश का पृष्ठ घनत्व होता है, क्या होता है? कुल आवेश गुने कुल क्षेत्रफल, ऑप्शन बी कुल आवेश बटा कुल क्षेत्रफल, ऑप्शन सी कुल आवेश बटा कुल आयतन, और ऑप्शन डी हो जाएगा कुल आवेश गुने कुल आयतन। तो आवेश का पृष्ठ घनत्व आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुल आवेश बटा कुल क्षेत्रफल। आवेश का पृष्ठ घनत्व किसके बराबर होता है? कुल आवेश बटा कुल क्षेत्रफल के बराबर होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हम लोग बढ़ते हैं। किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता इप्सिलॉन आर होती है। आपको चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया, option A, option B, C, D. तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इप्सिलॉन बटा इप्सिलॉन नॉट. किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता इप्सिलॉन आर होती है इप्सिलॉन बटा इप्सिलॉन नॉट. ये 2021 में पूछा गया है। चलिए ये क्वेश्चन भी, भी आई है। पानी का पैरो परावैद्युत स्थिरांक होता है, ये क्वेश्चन आपको पूछ सकता है, चूँकि 2021 में पूछा गया है, अभी 24 चल रहा है तो तीन साल के बाद तो रिपीट करेगा ही। तो चौदह नंबर का आपका आंसर हो जाएगा अस्सी, एटी। ऑप्शन नंबर ए, पानी का परावैद्युत स्थिरांक होता है अस्सी। नेक्स्ट नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है कि वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का मान होता है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपका दिया गया है, तो इसमें से आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाइन गुने दस के power nine newton metre square, इसको सी यानी कुलम बोलेंगे, माइनस टू। याद रखिएगा यहाँ पर न्यूटन मीटर स्क्वायर सी के पावर माइनस टू, नाइन गुने दस के पावर नाइन, यहाँ पर माइनस नाइन भी रहेगा तो माइनस पर नहीं जाना, सीधा नौ प्लस पर रहेगा यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है? निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है? ऑप्शन चार आपके पास है, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ई बराबर एफ बटा क्यू। निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है? चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को आगे हम लोग बढ़ते हैं। आवेश का बीमा होता है, क्या होता है? आवेश का बीमा होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ए टी। आवेश का बीमा क्या होता है? A T. यहाँ पर कुछ डाउट हमें लग रहा है, लेकिन इसका अब एग्जाम में आया है तो इसको याद कर लीजिएगा। आवेश का बीमा क्या होता है? A T. और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इप्सिलॉन नॉट का मात्रक क्या होता है? इप्सिलॉन नॉट का मात्रक क्या होता है? यहाँ पर चार ऑप्शन है, newton metre minus one, F F M minus one, force मतलब बल होता है, C P minus one, F M.
तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा option number B F A minus one. Epsilon naught का मात्रा क्या है? F A minus one. चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं उन्नीस नंबर पर। किसी दूरी पर अवस्थित दो आवेशित कण के बीच विद्युत बल एफ है, यदि उनके बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो विद्युत बल का मान क्या होगा? Four F, two F, one बटा फोर एफ, वन बटा टू एफ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number F four F. किसी दूरी पर आवेशित अब अवस्थित दो आवेशित कण के बीच विद्युत बल एफ है, यदि उनके बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो विद्युत बल का मान होगा फोर एफ। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन के आगे हम लोग बढ़ते हैं। किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है ई बराबर एफ क्यू, बी बराबर ई बराबर एफ बटा क्यू, सी ई बराबर वन बटा टू एफ क्यू, डी ई बराबर क्यू बटा एफ। जिसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है ई बराबर एफ बटा क्यू। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर आ गया आपके स्क्रीन पर इक्कीस नंबर क्वेश्चन। चलिए, जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान बढ़ता है, घटता है या अचल रहता है या बढ़ या घट सकता है। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा कि जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान बढ़ या घट सकता है, option number D. Next number question है कि विद्युतशीलता का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युतशीलता का एसआई मात्रक क्या होता है? यहाँ पर ऑप्शन चार है, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बाईस नंबर का option number A, newton minus one, M minus two, C two. बस इसको सीधा दो तीन बार रट लीजिए, क्वेश्चन को याद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा विद्युतशीलता का एसआई मात्रक क्या होता है, N minus one, M minus two, C two. Next question है कि आवेश का पृष्ठ घनत्व होता है। इसका चार क्वेश्चन फिजिक्स है, थोड़ा सा पहला चैप्टर थोड़ा सा हार्ड होगा तो आप लोग हड़बड़ाइएगा नहीं, इसके बाद आप लोग को आसान आसान आएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या होता है, तेईस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा option number A. Option number A हो जाएगा सिग्मा बराबर क्यू बटा ए। आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या होता है, सिग्मा बराबर क्यू बटा ए। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन चलते हैं। विद्युत क्षेत्र ई से लंबवत रखे विद्युत विभव का आघूर्ण पी है, इस स्थिति में द्विध्रुव का स्थैतिक ऊर्जा शून्य मान लेने पर ई और पी के बीच थीटा कोण की स्थिति में द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा क्या होगी? तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा क्या, यहाँ पर आपका हो जाएगा चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका बी। चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा बी।
minus P dot E. चलिए यहाँ पर नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कूलम बल है केंद्रीय बल, विद्युत बल, ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा, आपका हो जाएगा यहाँ पर पच्चीस नंबर का कूलम बल। कूलम बल क्या है यहाँ पर हो जाएगा आपका ए और बी दोनों, ए और बी दोनों। कूलम बल है यानी केंद्रीय बल भी है और विद्युत बल भी है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। यदि समरूप यदि समरूप विद्युत क्षेत्र एक्स अक्ष की दिशा में विद्यमान है तो समविभव होगा। आपके पास चार ऑप्शन है, इसका आंसर आप लोग बताइए। एक्स वाई तल की दिशा में या एक्स जेड की, एक्स जेड तल की दिशा में या वाई जेड की तल दिशा में, कहीं भी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Y Z तल की दिशा में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम लोग। सत्ताईस नंबर है कि विद्युत आवेश का क्वांटम ई एस यू मात्रक में होता है। ये भी भी एक क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये संभावना है इन साल के लिए, बिहार बोर्ड एग्जाम के लिए। विद्युत आवेश का क्वांटम ई एस यू मात्रक में होता है। Option A four point seven eight गुना दस के पावर माइनस दस, बी है वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस, सी है टू पॉइंट नाइन नाइन गुना दस के पावर नाइन, डी है माइनस वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सत्ताईस नंबर का option number C two point nine nine गुना दस के पावर नाइन। विद्युत आवेश का क्वांटम ई एस यू मात्रक में होता है टू पॉइंट नाइन नाइन गुना दस के पावर नाइन। ये एग्जाम में इसी सबसे क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, प्रीवियस ईयर से आप क्वेश्चन रिपीट करता है, तो आप लोग इसे ध्यान से दो से तीन बार वीडियो को देखें, आपको याद हो जाएगा। स्थिर वैद्युत क्षेत्र होता है, स्थिर वैद्युत क्षेत्र होता है क्या? संरक्षी, असंरक्षी, या कहीं संरक्षी या कहीं असंरक्षी, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अट्ठाईस नंबर का ऑप्शन नंबर ए संरक्षी, ऑप्शन नंबर ए संरक्षी। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक एकांकित चालक के लिए निम्न में से कौन अनुपात अचर होता है? कुल आवेश बटा विभव, दिया गया आवेश बटा विभवांतर, कुल आवेश बटा विभवांतर, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उनतीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, कुल आवेश बटा विभव। एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन अनुपात अचर होता है? कुल आवेश बटा विभव। यहाँ पर नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, एक कूलम आवेश बराबर ई एस यू कितना होता है? इसके पहले हम लोग पढ़े थे ना, तो तीस नंबर का इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर है थ्री गुना दस के पावर नाइन, थ्री गुना दस के पावर नाइन, एक कूलम आवेश बराबर होता है थ्री गुना दस के पावर नाइन ई एस यू। यहाँ पर नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि एक विद्युतीय विद्युतीय द्विध्रुव दो विपरीत आवेशों से बना है जिनके परिणाम प्लस थ्री पॉइंट टू गुने दस के पावर माइनस उन्नीस सी एवं माइनस थ्री पॉइंट टू गुना दस के पावर उन्नीस सी है और उनके बीच की दूरी टू पॉइंट फोर गुना दस के पावर माइनस दस मीटर है, तो विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या है? तो आप लोगों ने सब्जेक्टिव में इस क्वेश्चन को बनाया भी होगा, जिसका सही आंसर हो जाएगा इकतीस नंबर का आपका ऑप्शन नंबर बी, सेवन पॉइंट सिक्स एट गुना दस के पावर माइनस उन्नीस सेंटीमीटर। थोड़ा सा हार्ड है तो आप लोग ध्यान से जरूर पढ़िएगा। एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? शून्य होती है, सतह के लंबवत होती है, या सतह के अस्पर्शीय होती है, या सतह पर 45 डिग्री पर होती है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सतह के लंबवत होती है। सतह के लंबवत होती है। एक आवेशित चालक की सतह पर किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? सतह के लंबवत होती है। यहाँ पर 33 नंबर है कि विद्युत क्षेत्र ई और विभव भी के बीच संबंध क्या होता है? ई बराबर माइनस डी वी बटा डी एक्स, ई बराबर डी वी बटा डी एक्स, भी बराबर डी ई बटा डी एक्स, या भी बराबर माइनस डी ई बटा डी एक्स। तो 33 नंबर का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ई बराबर माइनस डी वी बटा डी एक्स। कट गया था दोस्तों यहाँ पर, थोड़ा सा घबराइएगा नहीं। हम लोग कहाँ पर क्वेश्चन कर रहे थे? तैंतीस नंबर हम लोग बता दिए थे ना। तैंतीस नंबर का आपका आंसर क्या हो जाएगा? ई बराबर माइनस डी वी बटा डी एक्स। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं आप लोगों को। तैंतीस के बाद हम लोग चौंतीस पर आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ क्या है कि यदि किसी खोखले गोलीय चालक को धन आवेशित किया जाए तो उसके भीतर का विभव क्या है? शून्य होगा, धनात्मक और समरूप होगा, धनात्मक और असमरूप होगा, या ऋणात्मक और समरूप होगा। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा चौंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर बी, धनात्मक और समरूप होगा। यदि किसी खोखले गोलीय चालक को धन आवेशित किया जाए तो उसके भीतर का विभव क्या होगा? धनात्मक और समरूप होगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम आगे। हम लोग साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होती है? बढ़ती है, घटती है, अपवर्तित रहती है या शून्य हो सकती है। तो यहाँ पर साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होती है, यानी कि आप पढ़े होंगे तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बढ़ती है। क्या बढ़ती है? साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या बढ़ती है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है। ऑप्शन नंबर ए कूलम गुने मीटर, बी कूलम बटा metre, C coulomb minus metre square, और डी है कूलम स्क्वायर गुने मीटर। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा छत्तीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए कूलम गुने मीटर, सी गुने एम। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम गुने मीटर। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। आप लोग वीडियो को जरूर देखते और शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, थोड़ा सा हार्ड सेशन है, मेहनत तो करना पड़ेगा। विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करने वाले एक इलेक्ट्रॉन का प्रारंभिक वेग विद्युत क्षेत्र में सॉरी विद्युत क्षेत्र से भिन्न दिशा में है, विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन का पथ होगा। एक बार फिर से मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करने वाले एक इलेक्ट्रॉन का प्रारंभिक वेग विद्युत क्षेत्र से भिन्न दिशा में है। विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन का पथ होगा क्या? सरल रेखीय, वृत्त, दीर्घवृत्त या परिवलय। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी परिवलय, ऑप्शन नंबर डी परिवलय। इप्सिलॉन नॉट की बीमाएं क्या है? इप्सिलॉन नॉट की बीमाएं क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा अड़तीस नंबर का option number B, M one L minus three T four A two, epsilon naught की बीमाएं हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। दो सजातीय व बराबर आवेश क्यू को मिलाने वाली रेखा के बीच में एक अन्य आवेश क्यू रखने पर निकाय संतुलित हो जाता है, क्यू का मान क्या है? दो सजातीय व बराबर आवेश क्यू को मिलाने वाली रेखा के बीच में एक अन्य आवेश क्यू रखने पर निकाय संतुलित हो जाता है, क्यू का मान क्या है? यहाँ पर आपके साथ चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उनचालीस नंबर का डी, माइनस क्यू बटा फोर। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, चालीस नंबर, एक स्थिर आवेश उत्पन्न करता है केवल विद्युत क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों, या कोई क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता है। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा चालीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, केवल विद्युतीय क्षेत्र स्थिर आवेश उत्पन्न करता है केवल विद्युत क्षेत्र। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में किसका अस्तित्व संभव नहीं है? आपके पास चार ऑप्शन है, थ्री पॉइंट टू गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम, बी है सिक्स पॉइंट फोर गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम, और सी है टू पॉइंट फोर गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम, और डी है वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इकतालीस का सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, टू पॉइंट फोर गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ है फोर्टी टू, मुक्त आकाश की परावैद्युतता एप्सिलॉन नॉट होती है। फ्री स्पेस यानी मुक्त आकाश की परावैद्युतता एप्सिलॉन नॉट होती है, परावैद्युतता को ही एप्सिलॉन नॉट कहते हैं, तो परावैद्युतता होती है। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number C, eight point eight five गुने दस के पावर माइनस बारह एफ एम माइनस वन। चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर आगे हम लोग बढ़ते हैं। आ गया, यदि दो आवेशों के बीच दूरी दुगनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाले बल हो जाता है वन बटा टू गुना, टू गुना, वन बटा फोर गुना या चार गुना। तो यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वन बटा फोर गुना। यदि दो आवेशों के बीच दूरी दुगनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल हो जाता है वन बटा फोर गुना। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है चौवालीस, पी आघूर्ण वाला एक विद्युतीय द्विध्रुव इप्सिलॉन के साथ 90 डिग्री का कोण बनाता है, तब इस पर लगा बल आघूर्ण क्या होगा?
तो इसका आंसर हो जाएगा चौवालीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, पी ई होगा। पी आघूर्ण वाला एक विद्युतीय द्विध्रुव क्षेत्र इप्सिलॉन के साथ 90 डिग्री का कोण बनाता है, तब इस पर बल आघूर्ण क्या होगा? पी ई होगा। इस पार्ट वन का क्वेश्चन नंबर ये लास्ट है और इसमें अभी और क्वेश्चन रह गया है तो नेक्स्ट पार्ट में उसको अपलोड करेंगे। और पिछले क्लास में हम लोग दो हिंदी का सेशन देखे थे, तो उसे आप लोग दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए। ये फिजिक्स थोड़ा सा टफ है तो आप लोगों को मेहनत करके पढ़ना होगा। ये पार्ट टू आने के बाद इसका केमिस्ट्री का भी अपलोड करेंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पैंतालीस नंबर का ई तीव्रता के विद्युत क्षेत्र में पी विद्युत पी द्विध्रुव आघूर्ण वाले विद्युत ध्रुव पर लगने वाला बल आघूर्ण क्या होगा? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा पैंतालीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, पी गुने ई। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।